Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं Aman Thakur. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं LIC के होल लाइफ प्लान के बारे में, जिसका नाम है jeevan umang और अब इसका टेबल नंबर है 745 यानी कि 745। जैसा कि आप जानते हैं कि जो मॉडिफाइड jeevan umang plan है विद टेबल नंबर 745, ये लॉन्च हुआ है फर्स्ट अक्टूबर 2024 को, यानी कि फर्स्ट अक्टूबर 2024 से इसे खरीदा और बेचा जा सकता है। jeevan umang में कुछ मॉडिफिकेशंस की गई हैं, तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि क्या-क्या मॉडिफिकेशंस हुई है, साथ ही साथ इसके फीचर्स बेनिफिट्स के बारे में भी बात करेंगे और एंड में इसका एक एग्जाम्पल भी हम समझेंगे और उससे क्लियर करेंगे कि क्या इसमें मॉडिफिकेशंस हुई हैं, क्या-क्या बेनिफिट्स इसमें मिलते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो देखिए, जो jeevan umang plan है ये एक non linked with profit plan for term of hundred years है। तो देखिए, इन तीनों शब्दों का अर्थ क्या हुआ। नॉन लिंक्ड का मतलब है कि ऐसा प्लान जो कि मार्केट से लिंक नहीं करता है, तो इसका मतलब है कि इसमें लगाया गया पैसा सुरक्षित रहता है। With profit whole life insurance plan का मतलब है ऐसा प्लान जो कि पूरा जीवन आपके साथ चलेगा। वो क्यों, कैसे? क्योंकि देखिए इसमें जो टर्म है वो हंड्रेड इयर्स की है, सौ साल की इसकी टर्म होती है, तो इसलिए इसे होल लाइफ इंश्योरेंस प्लान कहा जाता है। या फिर हम ऐसा भी कह सकते हैं कि ऐसा प्लान जो पूरा जीवन हमारे साथ चलेगा, तो इस वजह से इसे होल लाइफ इंश्योरेंस प्लान कहा जाता है। क्योंकि देखिए इसमें ये खास फीचर है कि इसमें जो टर्म है वो हंड्रेड इयर्स की है, तो यही जो फीचर है ये इसे और बाकी प्लान्स से अलग बनाता है। और कई लोग तो इसी फीचर की वजह से इसे, अ, हम कह सकते हैं कि पेंशन प्लान भी कहते हैं। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में और कुछ खास बातें जो इसे बाकी प्लान से अलग बनाती हैं। उनमें सबसे पहले है annual survival benefit of 8% of sum assured is paid from the end of PPT till maturity. इसका मतलब है कि हर साल सम अश्योर्ड का 8% एज सर्वाइवल बेनिफिट मिलता रहेगा। कब से मिलना शुरू होगा? जैसे ही प्रीमियम पेमेंट टर्म खत्म हुई तब से लेकर जब तक पॉलिसी मैच्योर नहीं होगी, यानी कि 100 साल तक की एज तक अगर व्यक्ति जीवित रहता है तो हर साल सम अश्योर्ड का 8% एनुअली हम कह सकते हैं एज मनी बैक मिलता रहता है। Lump sum payment at the time of maturity और on death during the policy term. अब मान लीजिए कि पॉलिसी टर्म के दौरान पॉलिसी होल्डर की मृत्यु हो जाती है, या फिर at the time of maturity lump sum payment फिर से मिलेगी।
और जो इसमें मॉडिफिकेशन की गई है वो ये है कि लोन और सरेंडर की फैसिलिटी अवेलेबल है, जो कि पहले भी अवेलेबल थी, पर अब लोन और सरेंडर जो है ना, ये आप एक पॉलिसी ईयर कंप्लीट हो जाने के बाद भी ये फैसिलिटीज ले सकते हैं। यानी कि जब भी आपने पॉलिसी करवाई है उसके बाद पूरा एक साल तक अगर आप प्रीमियम पे कर रहे हैं, पॉलिसी आपने पूरा एक साल तक जो है एक्टिव रखी है, तो उसके बाद जरूरत पड़ने पर आप उस पॉलिसी पे लोन भी ले सकते हैं या फिर उस पॉलिसी को आप सरेंडर भी करवा सकते हैं। और ये सबसे बड़ी मॉडिफिकेशन जो है इसमें की गई है। अब हम इसके जो मेन फीचर्स हैं उनके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले मिनिमम एंट्री एज की बात करते हैं, तो किसी भी 30 दिन के बच्चे को ये पॉलिसी दी जा सकती है। प्रीमियम पेमेंट टर्म इसमें है 4, 15, 20, 25 और 30 साल। मैक्सिमम एज एट एंट्री, तो जैसे हमने बात की मिनिमम एज एट एंट्री थी 30 दिन, है ना, तो मैक्सिमम एज एट एंट्री जो है ये डिपेंड करेगी प्रीमियम पेमेंट टर्म पे। तो अगर आप 15 साल की प्रीमियम पेमेंट टर्म यानी कि पीपीटी 15 साल की चूज करते हैं ना, तो मैक्सिमम एज एट एंट्री होगी 55 साल। 20 साल अगर आपने पीपीटी ली है तो मैक्सिमम एज एट एंट्री हो जाएगी 50 साल, और 45 साल हो जाएगी अगर 25 साल की पीपीटी ली है, और 40 साल होगी अगर आपने पीपीटी जो है वो 30 साल की ली है। एज एट मैच्योरिटी इसमें है 100 साल, यानी कि 100 ईयर्स जो है वो इसमें एज एट मैच्योरिटी रहेगी, क्योंकि हमने स्टार्टिंग में ही बात की थी कि ऐसा प्लान है जिसमें जो पूरी टर्म है वो कितनी है, 100 साल की है, तो मैच्योरिटी एज भी इसमें कितनी हुई, 100 साल की। अब पॉलिसी टर्म की अगर हम बात करें तो देखिए कितनी होगी ये, 100 में से एज एट एंट्री माइनस कर दीजिए। तो अगर कोई व्यक्ति मान लीजिए 30 साल की एज में ये प्लान लेता है तो उसके लिए पॉलिसी टर्म हो जाएगी 70 साल, और अगर किसी ने 40 साल की एज में ये पॉलिसी ली है तो उसके लिए पॉलिसी टर्म हो जाएगी कितनी, 60 साल। और अगर मान लीजिए कि 30 दिन के बच्चे को ही आपने ये पॉलिसी दे दी तो उसके लिए तो पॉलिसी टर्म जो है वो 100 साल ही हो जाएगी। मिनिमम सम अश्योर्ड इसमें 2 लाख है और मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, ये आपकी इनकम पर डिपेंड करता है। प्रीमियम पेमेंट टर्म जो इसमें है 15, 20, 25 और 30 साल है। प्रीमियम पेमेंट मोड जो है इसमें वो ईयरली, हाफ ईयरली, क्वार्टरली और मंथली है, जैसे कि बाकी सारे इंश्योरेंस प्लान्स में भी होता ही है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे राइडर्स की, तो चार राइडर्स इसमें अवेलेबल हैं, term assurance rider, critical illness rider, premium waiver benefit rider और accidental death and disability benefit rider. इनमें से कोई भी राइडर आप अपनी पॉलिसी में ऐड करवा सकते हैं, जिसके लिए आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा प्रीमियम देना पड़ता है। खासकर जो तीन नंबर का राइडर यहाँ पे दिया गया है, प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर, किसी भी अगर आप बच्चे को यानी कि माइनर को 18 साल से कम उम्र के बच्चे को पॉलिसी देते हैं तो उसमें आप ध्यान रखें कि प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर जरूर इसमें दिया जाए, या फिर अगर खरीद रहे हैं तो with premium waiver benefit rider आप इस प्लान को लें, क्योंकि इससे बेनिफिट क्या रहता है कि इन केस प्रपोजर के साथ कुछ मिस हैपनिंग हो जाती है तो इस पॉलिसी में कोई भी प्रीमियम नहीं देना पड़ता, पर जो बेनिफिट है वो बच्चे को एज इट इज मिलते रहते हैं जो भी बताए गए हैं। अब इसमें देखिए टैक्स बेनिफिट्स जो है, इनकम टैक्स बेनिफिट मिलता है प्रीमियम पे अंडर सेक्शन 80C, और मैच्योरिटी और डेथ क्लेम भी टैक्स फ्री है अंडर सेक्शन 1010D। अब हम बात करेंगे बेनिफिट्स की, जिसमें सबसे पहले आता है मैच्योरिटी बेनिफिट। तो देखिए मैच्योरिटी इस प्लान में होती है हंड्रेड ईयर्स में, मतलब जब भी कोई भी पॉलिसी होल्डर की एज सौ साल हो जाएगी तो उसे मैच्योरिटी मिलेगी। तो मैच्योरिटी में मिलेगा sum assured plus bonus plus FAB, FAB यानी कि final addition bonus. Survival benefit, survival benefit को ना कई लोग जो है ना इसे एज हम कह सकते हैं कि पेंशन के रूप में भी समझते हैं। ये पीपीटी कंप्लीट हो जाने के बाद हर साल जितना भी सम अश्योर्ड है उसका आठ परसेंट जो है वो मिलता रहता है। कब तक? जब तक जो व्यक्ति जीवित है या फिर जब तक मेच्योरिटी नहीं हो जाती है। डेथ बेनिफिट जो है वो मिलेगा sum assured plus bonus plus FAB. तो देखिए डेथ बेनिफिट में क्या है कि पॉलिसी टर्म के दौरान अगर जो पॉलिसी होल्डर है उसकी डेथ हो जाती है तो उसके नॉमिनी को डेथ बेनिफिट मिलता है, जिसे क्लेम भी कहा जाता है। तो वो जितना भी सम अश्योर्ड है प्लस जितने भी बोनस हैं वो भी ऐड हो जाएंगे और साथ में final final addition bonus FAB जिसे हम कहते हैं वो भी ऐड होके मिलेगा। अब देखिए यहाँ पे दो बातें कही गई हैं रिगार्डिंग डेथ बेनिफिट कि सबसे पहले तो जो सम अश्योर्ड डेथ पे मिलता है वो जो एनुअलाइज्ड प्रीमियम भरा गया है, मतलब एनुअली जितना प्रीमियम भरा गया है ना उसके सात गुना से ज्यादा होना चाहिए, एक तो ये बात है। दूसरा, डेथ बेनिफिट जो मिलना है वो टोटल जो प्रीमियम भरा गया है ना डेथ तक उसके 105% से कम नहीं होना चाहिए, ज्यादा ही होना चाहिए। अब हम इस प्लान को ना एक एग्जांपल के साथ समझेंगे जिससे आपको और क्लैरिटी आ जाएगी। स्क्रीन पर आप अभी देख रहे हैं मिस्टर सूरज को, एज इनकी है तीस साल और इन्होंने अपने लिए प्लान लिया है jeevan umang, table नंबर है 745।
तो सम अश्योर्ड चूज किया है इन्होंने 10 लाख, टर्म कितनी हो गई, 70 साल हो गई ना, क्योंकि देखिए एज इनकी कितनी है, 30 साल। तो टर्म इस प्लान में कैसे बनती है, 100 में से एज माइनस कर दीजिए, एंट्री एज माइनस कर दीजिए, तो टर्म बाकी जो बचा वो टर्म होगी। तो 100 में से जब आपने 30 माइनस किया तो टर्म कितनी होगी, 70 साल। अब पीपीटी इन्होंने चूज की है अपने लिए 25 साल की, यानी कि जब ये 55 साल के हो जाएंगे ना तो इनको पॉलिसी से रिटर्न आना शुरू हो जाएगा। तो अब देखिए कि अगर सम अश्योर्ड है 10 लाख, पीपीटी है 25 साल, ठीक है, तो जो इनका पर डे प्रीमियम बनेगा ना वो कितना बन रहा है, 114 रुपए। आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर ये अपने लिए सिर्फ पर डे 114 रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो देखते हैं कि इन्हें क्या रिटर्न मिलेगा। तो देखिए अब फर्स्ट ऑफ ऑल तो पहले ये चेक कर लेते हैं कि इनका मंथली और ईयरली प्रीमियम क्या बन रहा है। तो अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि जो पहले साल का इनका ईयरली प्रीमियम बना वो कितना बन गया, बयालीस हजार पांच सौ तीन रुपए, जिसमें चालीस हजार छह सौ तिहत्तर रुपए तो प्रीमियम है और अठारह सौ तीस रुपए है जीएसटी। और इसी तरह से हाफ ईयरली और क्वार्टरली भी दिया गया है। और अगर मंथली की बात करें तो छत्तीस सौ अठारह रुपए बन रहा है मंथली प्रीमियम फर्स्ट ईयर का, जिसमें चौंतीस सौ सोलह चौंतीस सौ बासठ रुपए है प्रीमियम और एक सौ छप्पन रुपए जीएसटी है। तो हाँ, टोटली ऐसे ही समझ लीजिए कि छत्तीस सौ अठारह रुपए मंथली प्रीमियम बन रहा है, ये फर्स्ट ईयर का है। और रिन्यूअल प्रीमियम जो है, अब देखिए सेकंड ईयर से क्या होता है कि जीएसटी कम हो जाती है, है ना, तो सेकंड ईयर से जो प्रीमियम है वो ऑनवर्ड्स कम हो जाता है। तो ईयरली कितना बन रहा है, इकतालीस हजार पांच सौ अठासी रुपए और मंथली बन रहा है पैंतीस सौ चालीस रुपए। तो ये बन रहा है इनका प्रीमियम। अब ये देखिए प्रीमियम इन्होंने दिया, पीपीटी इनकी कितनी है, 25 साल की है ना, तो 25 साल ये हर महीने पहले महीने दिया, मतलब पहले साल इन्होंने दिया है छत्तीस सौ अठारह रुपए बारह महीने तक, और दूसरे साल से हर महीने इन्होंने पैंतीस सौ चालीस रुपए भरना शुरू कर दिया। अब देखिए कि जब इनकी एज हो जाएगी कितनी, 55 साल, ठीक है, 55 साल से लेकर जब तक भी ये जीवित रहते हैं, अगर 100 साल तक जीवित रहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और अगर 100 साल तक नहीं भी जीवित रहते हैं, जब तक भी जीवित रहते हैं, तो हर साल वादे के मुताबिक LIC की तरफ से सम अश्योर्ड का 8% यानी कि अस्सी हजार रुपए हर साल इन्हें मिलता रहेगा, क्योंकि सम अश्योर्ड जो इन्होंने चूज किया था वो कितना था, 10 लाख रुपए। अब इस पॉलिसी में बोनस जो ऐड होगा वो कितना होगा, बत्तीस लाख नब्बे हजार, ठीक है। फैब जो है वो कितना है? पैंतीस लाख पचास हजार। तो मेच्योरिटी पे क्या मिलता है? जैसे कि हमने बात की मेच्योरिटी पे क्या मिलता है? सम अश्योर्ड प्लस बोनस और प्लस फैब, तीनों को जोड़ दीजिए, ठीक है ना। जब आपने तीनों को जोड़ा तो मेच्योरिटी जो कि होती है कितने साल में? सौ साल की एज में, उस पे इन्हें मिलेगा अठहत्तर लाख चालीस हजार रुपए। और इन केस अगर इनके साथ कुछ मिस हैपनिंग हो जाती है सौ साल की एज से पहले ही, तब भी इनके नॉमिनी को अप्रोक्सीमेटली इतना अमाउंट तो मिलेगा ही मिलेगा। अब देखिए कि इन्होंने जो 25 साल में प्रीमियम भरा ना, वो सिर्फ दस लाख चालीस हजार छह सौ पंद्रह रुपए भरा, पर मेच्योरिटी कितनी मिल रही है? मेच्योरिटी मिल रही है अठहत्तर लाख चालीस हजार की। और उससे पहले ये देखिए कि अस्सी हजार तो हर साल भी ये ले ही रहे थे जब तक मेच्योरिटी नहीं आई है, जब तक ये जीवित रहे, है ना। तो इस तरह से देख सकते हैं कि कितना अच्छा रिटर्न देने वाली ये पॉलिसी है। अब हम बात करेंगे कि जो डेथ है, जो डेथ बेनिफिट मिलना है ना, वो किस प्रकार से मिलेगा। अब देखिए कि ना फर्स्ट यहाँ पर केस हमने लिया है कि अगर जो मिस्टर सूरज है ना, उनकी डेथ जो है ना वो नेचुरली हो रही है, ठीक है। तो अगर डेथ नेचुरल होगी ना तो उनके नॉमिनी को क्या मिलेगा? Sum assured plus bonus plus FAB. अब ये जो डेथ है अगर सौ साल से पहले हो जाती है तो नॉमिनी को सम अश्योर्ड, बोनस और फैब तो मिलना ही मिलना है, ठीक है। अब अगर मिस्टर सूरज की डेथ जो है ना वो एक्सीडेंटल हो जाती है, एक्सीडेंट से उनकी मृत्यु हो जाती है, तो इस पॉलिसी में क्या मिलेगा? तो इसमें additional amount of sum assured, मतलब इसमें ना फिर दो सम अश्योर्ड मिलते हैं। जैसे सम अश्योर्ड इसमें कितना है? दस लाख है, है ना। तो इसमें क्या होएगा कि फिर डबल सम अश्योर्ड मिलेगा, यानी कि बीस लाख के साथ बोनस और फैब ऐड हो जाएंगे। तो दोनों केसेस देखिए, ये था नेचुरल डेथ केस और ये है एक्सीडेंटल डेथ केस। तो दोनों में आप चेक कर लीजिए कि किस तरह से नॉमिनी को जो बेनिफिट मिलेगा। तो देखिए ये एक ऐसा प्लान है जिसमें आप जब तक जीवित रहेंगे तब तक तो आपने मनी बैक लिया, और मृत्यु पे या फिर सौ साल की एज में जो मेच्योरिटी मिलनी है तब भी अच्छा खासा lump sum amount of money जो है आपको मिलेगा। तो देखिए अगर आप सोचते हैं कि मैं अपने लिए भी एक प्रकार से मनी बैक के लिए मतलब प्रिपेयर करूं और अपने बाद अपने नॉमिनी अपने बच्चों के लिए भी कुछ छोड़ के जाऊं, तो ये सबसे बेटर प्लान आपके लिए ऑप्शन हो सकता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। Thanks for watching the video and.